आप देख रहे हैं पावरव जनातिकार नियूज देश की हकीकत आपके आवाज का कर دیا ट्रांस फरलक्षमन सिंग पावर व अनोज कुमार शिवास्तव को किया बरखास्ट विजय कुमार यादव बल्राम यादव को किया सस्पेंटी स्माईल को अशोक शिवास्तव को हुना है रिटायर मेंट करमचारियों का आरोप की भ्रष्टाचार की शिकायत सी एम से कि थी सी एम ने भ्रष्टाचार के मामले की जांच के निर्देश भी दिये थे करमचारियों का आरोप की भ्रष्टाचार की शिकायत का ले रहे हैं बदला डारेक्टर अशोक श्रिवास्तव रि पिछले तीन सालों से वेतन सी एम के निर्देश की बिना मेरे अनुमती के नहीं होगा कोई भी स्थानान तरंट सी एम के अनुमती के बिना ही कर दिये ट्रांसफर आदेश को लगा दिया पलिता करमचारियों का कहना कि न्याय न मिलने की स्थित में करेगी आत्म दाह बायट लक्षमन सिंग पन्वार, पीडित बर्खास्त करमचारी बायट, मनोज कुमार श्रिवास्तव, पीडित बर्खास्त करमचारी सबसको मिला कर दो कि उसको किया उसके लेकर स्क्राइब की लोगा उसके खिलाब भॉल की सिछ तर्लिय कि माधें कि उन्रॉक बाणिわか Means और दो अगर मेरी मांगे अगर सासन पुसासन नहीं मानेगा अगर मुझे टर्मिलेट कर दिया तो सब्सक्राइब कर एक तो अपना परते लेटार सिंग न है नहीं गहरें दिग्रीख या पुंहें नहीं मिलेगा नायद मुझे अगummp को करमचारी संग का उपाध्यक्षू क्या मामला है आपका हम लोग को पिछले तीन वर्सों से वेतन नहीं मिलना है तीन वर्स पहले हमारे अश्चासी निजर असो कुमार सिर्वास्तों आये थे यहां पर डिरेक्टर बनकर तब से इन्होंने बहुत गड़े इस्तर पर ब्रस 2018 से आज तक चल लही है लेकिं उचे इस्तर पर इनका साथ गाट के चलते आज तक वह जात पूरी नहीं हो पाई है जबकि 31 तारी को रिटायर होने वाले लागडाउन चला था ऐसे में क्या कारवाई की गई है हम लोग अपने वेतन को लेके और अपने डारेक्टर को हटाने के लिए के पिछले 11 फर्वेश 2020 से हर्ताल पे थे 21 तारीक तक हम लोग हर्ताल पे रहे मार्स तक 22 तारीक को देश में लॉक्डाउन लग गया तो हम लोग की हर्ताल इस्थखित हो गई और उसके बाद हमारे परदान मंतीजी ने घोशना की थी कि किसी भी करमचारी की करोना काल में जो थोड़ा कार शुरू हुआ तो हम आरे डारेक्टर साहब आफिस में आके बैठे और हम लोग जो लागडाउन में अपने घर पे बैठे थे इन्होंने सारे करमचारी नेताओं के लाब कारवाई करनी शुरू कर दी उसके तैत इन्होंने अपने रिटार्मेंट 31 माई के पह सबसे नहीं कि सबसे बढ़ा हुं मेरे कलब में ताकत मैं किसी मुखमंतर्य प्रदानमंतर्य को नहीं जानता अब यह तो सम्मान की बाद हमारे परद्धान मंत्री और मुखमंत्री की है कि इन से किस तरीके से निपटते हैं एक तो मेरा लचमर सिंग पवार और दूसरे हमारे महामंत्री मौनुज कुमार सिर्वास्तों को बरखास किया है और दो जो लकनों में कारे रचे नवीन चंदू उपाध्या उनको लकीमपुर्ण कर दिया और मेरंगता आप उनको त्हड़े मुखमंत पिछले दो वर्षों से हम लोग लगाता है अब इस समय हम लोग मांची रूप से इतने ज्यादा प्रताड़ी थे क्योंकि भी आठ तारिक को हमारा बर्खास कि हमें लेटर नहीं मिला लेटर अभी हम लोगो दो दिन बाद पहले ही सुचना लगी कि हम बर्खास हो हैं 11 तारिक को मनों सिर्वास्तों को किया उनकी सूचना भी हम लोगो वार्षब के जरे किसी माज़धम से मिला कि हम लोग बर्खास हो गया है क्या मांग करते हैं हम यह मांग करते हैं कि हमारे मुखमंत्री जिनके पास हमारी आवाज पहुच नहीं पा रही है और उच इस जाच चल लए दोसी मिले तो इनके सारे देख खतम कर दिये जाए और हम लोग को जो है पुर नियाए दिलाए जाए जाए जिसमें क्या कभी जाच हुई थी पूरे भष्टाचार में जी जाच चल लए पिछले दो साल से अखन परतासिंग विसे सचिव जाच कर रहे हैं ल